थ्योरी ओपन नहीं हो रहा है। चलो आगे चलते हैं। और बेटा ये यूपीपीसीएल का पेपर सॉल्यूशन चल रहा है, कम से कम शेयर तो कर देते हैं यार, इतनी दुर्गति मत करो बेटा अपने टीचर की यार। हाँ वैसे आप लोग कहते हो सर सपोर्ट करते हैं यार, ये सपोर्ट करते हो तुम यूपीपीसीएल के पेपर सॉल्यूशन तक में तो यार शेयर नहीं कर रहे हो सेशन को। कौन सा लेजिस्लेशन, कौन सा लेजिस्लेशन 1982 में आया है इफेक्ट में? कौन सा लेजिस्लेशन 1942 में आ रहा है इफेक्ट में? मतलब कौन सा विधान भारत में 1982 में लागू हुआ? अब देखो ये 1982 में लागू तो बहुत सारी चीजें होंगी, हो, हुई होंगी, हमें क्या मतलब है? हमें तो केवल किससे मतलब है बेटा? इन्वायरमेंटल वाली चीजों से, क्योंकि ये बहुत पूछता है पेपर में। तो ईपीबीसी हुई थी क्या? एनवायरमेंटल इंफॉर्मेशन एक्ट हुई थी क्या? हाँ भाई, यहां पर देख लीजिए एनविस हमारी 1982 में क्या हुई थी बेटा? लागू हुई थी। आइए देखते हैं, थोड़ा सा एनविस के बारे में जानते हैं। यहां पर देखिए एनविस क्या होती है। एनविस होती है बेटा ENVIRONMENTAL INFORMATION SYSTEM, ठीक है, ये होती है हमारी एनविस, ENVIRONMENTAL INFORMATION SYSTEM, ये हमारी एनविस होती है। ये 1982 में एफिलेट हुई थी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से। ये एक इंपॉर्टेंट बात है, आपको पेपर में यहां पर पूछा जा सकता है, ठीक है। किसके तहत? एक प्रोग्राम के तहत, एक प्लान के तहत जो गवर्नमेंट ने बेटरमेंट, एनवायरमेंट हमारा अच्छा हो उसके लिए ये प्रोग्राम निकाला था, ठीक है। सबसे पहले तो फुल फॉर्म बेटा आपको पता होनी चाहिए, है ना। ये इसलिए निकाला था, एज अ प्लान निकाला था कि हमें, हम डिसीजन ले पाए, हम, हमारे साइंटिस्ट साथ में हो, हमारे इंजीनियर साथ में हो, हमारी रिसर्च टीम साथ में हो पूरे कंट्री की, ताकि हम कोई पॉलिसी बना सके जो हमारे एनवायरमेंट को बेस्ट से बेस्ट कर सके। अब जैसे फॉर एग्जाम्पल एक छोटी बात ही कर लेते हैं, किसी इंडस्ट्री से कितना धुआं निकलना है ये तय तो कहीं ना कहीं रिसर्च वाले लोग ही करेंगे ना कि कितना हमारा जो धुआं है कितना हार्मफुल होता है और कितना नहीं होता। क्या सारा धुआं छोड़ देना चाहिए या उसे एयर फिल्टर से पास करके छोड़ना चाहिए, या कितने पार्टिकल्स उन्हें अपने बचा के, मतलब अपनी इंडस्ट्री में कितने पार्टिकल्स का रोक के फिर वो बाहर एटमॉस्फेयर में भेजना है, फिर वो बाहर एटमॉस्फेयर में भेजना है। तो ये चीज जो पॉलिसी मेकिंग है ये बेटा आपकी तय करी गई थी। एनविस का गठन हुआ था, एनविस संस्था का गठन हुआ था 1982 में, इसके द्वारा बेटा आपकी करी गई थी, याद रखना, ठीक है। चलिए सर, क्या नहीं बेटा आपके काम नहीं आएगा, अगर आप टीजी टू के लिए हैं तो फिर ये आपके काम नहीं आएगा बेटा, याद रखिएगा, ठीक है। अगर हम लोग बात करें पार्टिसिपेटिंग नेटवर्क, ठीक है, पार्टिसिपेटिंग नेटवर्क, इनके मतलब कौन-कौन लोग पार्टिसिपेट करते हैं एनविस में, 36 इंस्टीट्यूशन, 15 एनजीओ, 30 गवर्नमेंट डिपार्टमेंट इसमें पार्टिसिपेट करते हैं, ये बात अपने दिमाग में रखिएगा। अच्छा, इनको कौन कौन सा एरिया कवर करना पड़ता है, इनको कौन कौन सा एरिया कवर करना पड़ता है? पॉल्यूशन कंट्रोल करना इनके काम में आता है, मतलब इस अगर पॉल्यूशन को कंट्रोल करें तो इसके काम में आता है। टॉक्सिक केमिकल को कंट्रोल करें, केमिकल्स टॉक्सिक हैं कि नहीं है उसके काम में आता है। सेंट्रल एंड ऑफशोर इकोलॉजी के काम आता है। Environmentally sound and appropriate technology के काम आता है। मतलब कहने का आपका कितना केमिकल केमिकल इंडस्ट्री से छोड़ा जाना चाहिए उसके लिए काम आता है। सेंट्रल एंड ऑफशोर इकोलॉजी मतलब आपकी वो इकोसिस्टम जो क्या कहते हैं environmentally sound and appropriate technology के काम आता है। कौन सी टेक्नोलॉजी एनवायरमेंट के लिए अच्छी है, कौन सी नहीं है। आजकल देखिए कई तरीके की मशीन्स आती हैं जिसमें एनवायरमेंट में कौन सी टेक्नोलॉजी अच्छी है वही लागू करना है इंडस्ट्री में, इस बात के चेकअप्स होंगे, ये इसके काम में आता है। एनविस संस्था के अंडर में ये चीज आती है, ठीक है। इस एनविस संस्था के दो तरीके के गोल होते हैं अगर देखा जाए तो, शॉर्ट टर्म गोल और लॉन्ग टर्म गोल, ठीक है। अगर आप देखेंगे तो शॉर्ट टर्म गोल क्या है इसमें, शॉर्ट टर्म गोल क्या है कि प्रमोट करना किसको, नेशनल या फिर इंटरनेशनल जो भी हमारे एनवायरमेंट के डील्स होते हैं, बात को ध्यान से समझना। शॉर्ट टर्म गोल क्या है कि जो भी नेशनल या इंटरनेशनल, यो तो बहुत सारे गोल हैं, पर एक मैं मोटा माटी बता देता हूं कि शॉर्ट टर्म गोल्स वो हैं जिससे वो जो भी नेशनल या इंटरनेशनल, इंडिया में ही इंडिया से बाहर भी जो भी एनवायरमेंट को लेकर डील्स होती हैं उनको प्रॉपर लागू करवाना। अब देखो कानून की किताब में तो बहुत लंबी चौड़ी डील्स हो जाती हैं, पर क्या वो लागू हो रही हैं कि नहीं हो रही हैं, इस बात का ध्यान रखना, ये इनका काम है, ठीक है। अगर मैं बात करूं लॉन्ग टर्म गोल की, तो इन्हें सपोर्ट करना है लंबे समय पे। अब जैसे क्या होता है, इन्हें सपोर्ट करना है और रिसर्च को प्रमोट करना है, यो तो बहुत सारे गोल है, पर लॉन्ग टर्म में इन्हें लगातार रिसर्च को सपोर्ट करना है कि रिसर्च होती रहे जिससे कि हमारे एनवायरमेंट को फायदा मिले। अब वो चाहे रिसर्च क्या कहते हैं एयर फिल्टर बना के हो, मतलब हम ऐसे एयर फिल्टर्स बनाएं कि जो हवा में पार्टिकल्स है वो कहीं ना कहीं क्या हो जाए, हम लोग कम से कम कर सकते हैं, या कुछ भी तरीके से रिसर्च, हर तरीके से हर इंडस्ट्री में रिसर्च करनी है कि हम एनवायरमेंट को ज्यादा से ज्यादा बचा पाएं। अब जैसे कुछ कुछ इंडस्ट्रीज में ऐसी ऐसी मशीन्स बना के दो कि भाई जो एनवायरमेंट को बचा पाए, ठीक है, एनवायरमेंट को बचा पाए। अब आज की डेट में आप एक चीज देखिए, ऑटोमोबाइल सेक्टर है, पूरा का पूरा बैटरी की गाड़ियां तक आ रही हैं, कार भी बैटरी की आ रही है, आपकी स्कूटी भी बैटरी की आ रही है। ये सब क्या है, रिसर्च हुई इस जगह पे, इस इंडस्ट्री में रिसर्च हुई तभी तो ऐसा हो पाया है। अब ये रिसर्च को प्रमोट कौन कर रहा है, एनविस। एनविस ये चाहता है कि ये रिसर्च चलती रहे, आज भी गाड़ियां आ गई हैं तो ऐसा नहीं है कि रिसर्च बंद हो गई, क्योंकि उन्हें मालूम है ऑटोमोबाइल सेक्टर बहुत पॉल्यूशन क्रिएट करता है। तो कहीं ना कहीं हमें रिसर्च करनी पड़ेगी कि क्या ऐसी चीज हम लेके आए इस सेक्टर के लिए जो लोगों का काम भी हो जाए और पॉल्यूशन भी ना हो। तो ये सारी चीजें बेटा एनविस को देखनी है, समझ में आया? तो यहां पर अगर हम लोग बात करें, यही क्वेश्चन आपको लेके आया है कि एनविस कौन से ईयर में लागू हुआ था, ठीक है। कल को क्वेश्चन इससे डिटेल में आ सकता है। अब देखो आपके एप्लीकेशन जो यूपीपीसीएल का कोर्स है उसमें इन सब चीजों के बारे में मैंने डिटेल में पढ़ाया हुआ है, ठीक है। अभी मैं आपको धीरे धीरे करके सबके नोट्स भी दिखाऊंगा। चलिए।